नमस्कार साथियों, यह नरेशन का आपका फोर्थ लेक्चर है। तो आज हम एक imperative sentence को किस प्रकार से Indirect speech में चेंज करेंगे। तो देखिए दोस्तों, imperative sentence में प्रायः ऑर्डर का भाव होता है, एडवाइस का, सजेशन का, रिक्वेस्ट या फिर प्रोहिबिशन या फिर आपको वार्निंग भी देखने को मिलती है। तो आपको ध्यान रखना है, imperative sentence प्राय आपको वी वन से स्टार्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें आपका यूज जो है वह साइलेंट रहता है, इसीलिए आप वी वन का प्रयोग करते हैं और टेंस प्रेजेंट में ही देखने को मिलेगा। या फिर हो सकता है डू नॉट से देखने को मिले, या इसी को आपको डोंट भी दे सकता है। इसके अलावा वह प्लीज या काइंडली से आपकी स्टार्टिंग देखने को मिल सकती है, या फिर आपको लेट या लेट अस से आपको देखने को शुरुआत देखने को मिल सकती है। तो कुछ जर्नल सी नॉलेज है, मैं टाइप बाय टाइप आपको बिल्कुल एडवांस तक कवर कराऊंगा। तो देखिए दोस्तों, टाइप नंबर फर्स्ट क्या कहता है आपका, जब imperative sentence से आज्ञा का भाव हो तो सैड या सेड टू को आपको ऑर्डर्ड में बदल देना है। सैड या सेड टू को आपको ऑर्डर्ड में बदल देना है, और जो कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज हैं उसके स्थान पर आपको प्रीपोजिशन टू का प्रयोग करना है। ध्यान रखना है आपको प्रीपोजिशन टू के बाद में केवल और केवल आपका वी वन आना चाहिए। क्या आना चाहिए दोस्तों? वी वन आना चाहिए, क्योंकि यह आपका इन्फिनेटिव ही लिखा जाता है। टू प्लस वी वन के बीच में कोई भी नहीं आएगा, आएगा तो उसे आप उखाड़ फेंक दा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखिए, the teacher said to the boys, यानी अध्यापक ने लड़कों से कहा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा शुरू, write it at once, full stop, comma inverted comma में बंद, यानी इसे तुरंत लिखो। तो देखिए राइट आपका वी वन है और यहाँ अध्यापक के द्वारा छात्रों को आदेश दिया गया है कि तुरंत ही इसे लिखिए। तो द टीचर का आप द टीचर रखेंगे, सेड या सेड टू को आप किस में बदल देंगे, ऑर्डर का भाग है तो आप ऑर्डर्ड लिख देंगे, और द बॉयज़ का आप द बॉयज़ लिख देंगे। अब देखिए कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाएंगे तो आप टू प्लस वी वन लिखेंगे, जो इन्फिनेटिव बन गया to write, it at once का इट एट वंस। कितना ईजी है। आगे देखिए, the principal said to the servant, comma inverted comma शुरू, bring a glass of water for me, full stop, comma inverted comma में बंद। प्रधानाचार्य ने नौकर से कहा मेरे लिए एक गिलास पानी का लाओ। तो यहाँ भी आदेश दिया गया द प्रिंसिपल की द प्रिंसिपल, सेड या सेड टू को आप ऑर्डर में बदल देंगे, द सर्वेंट का द सर्वेंट, यहाँ सर्वेंट ही लिख लेना। अब यहाँ कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर आप टू और ब्रिंग का ब्रिंग हो जाएगा, अ ग्लास ऑफ वाटर का आप ग्लास ऑफ वाटर, फॉर का फॉर मी आपका ऑब्जेक्टिव केस है जो सब्जेक्ट से चेंज होगा, सब्जेक्ट आपका प्रिंसिपल है, कॉमन नाउन होने के नाते यहाँ जेंडर क्लियर नहीं है तो आप हिम यूज करेंगे, यानी कि ही रखकर।
आगे देखिए टाइप नंबर दो को क्या कहता है। प्लीज़ या काइंडली दिया हो तो सेड या सेड टू को आपको रिक्वेस्टेड में बदल देना है। अभी किसमें बदल रहे थे? ऑर्डर्ड में। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर आपको टू का प्रयोग करना है। नोट आपको ध्यान रखना है, प्लीज़ और काइंडली को इनडायरेक्ट बनाते समय हटा देंगे। तो देखिए पहला question, the peon said to the principal, चपरासी ने प्रिंसिपल से कहा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा शुरू, grant me leave for two days comma please. अब देखिए यहाँ मैंने प्लीज पीछे रखा है जानबूझ के, आप भ्रमित नहीं होंगे। प्लीज शब्द आपको देखने को मिला है तो द प्योन का द प्योन, और जो सेड या सेड टू है तो आपको लिख देना है रिक्वेस्टेड। द प्रिंसिपल का आप द प्रिंसिपल लिख देंगे। अब यह प्लीज शब्द आप हटाई देंगे, बस यह आपको यहाँ ग्रांट से पहले लिख देंगे टू, और ग्रांट का ग्रांट मी को प्योन से चेंज करेंगे तो ही आप सब्जेक्टिव केस रखेंगे तो ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा हिम, लीव का लीव हो जाएगा, फॉर टू डेज का फॉर टू डेज। तो आंसर हो जाएगा the peon requested to the, requested the principal to grant him leave for two days. I hope आपको समझ में आ जाओगा। आगे और देखते हैं। अरे काका हो इसे भी बनाओ, ये मजाक में लिखा है, परेशान ना हो, ठीक है। देखिए अगर आपको दो बार अगर प्लीज प्लीज देखने को मिले तो आपको कुछ नहीं करना है, एडवर्ब का यूज करना है रिपीटेडली। तो देखिए he said to me comma inverted comma शुरू, please and please help me full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए यह भी इंपरेटिव है, ही का आप ही लिख देंगे, सेड या सेड टू को आप रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, मी का आपका मी रहेगा, प्लीज प्लीज दो बार आ जा है इसीलिए इसे आप हटाएंगे तो यहाँ रिपीट हुआ है तो इसीलिए आपको लिखना होगा रिपीटेडली। और उसके बाद जो वी वन है उससे पहले टू लगा देंगे, हेल्प का हेल्प, मी को हिम से चेंज करेंगे तो ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा हिम। तो he requested me repeatedly to help him. आगे का क्वेश्चन एक और देखिए, सी सी में अगर डबल लग गया या टाइपिंग मिस्टेक है तो she said to him comma inverted comma शुरू, please and please write my letter full stop comma inverted comma में वन। तो सी का आप सी लिख देंगे, सेड या सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, हिम का हिम रहेगा, दो बार प्लीज प्लीज आया है तो आप इसे हटाएंगे तो आपको लिखना होगा रिपीटेडली। उसके बाद राइट से जस्ट पहले कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर टू, राइट का राइट, माई को सी से चेंज करेंगे तो हो जाएगा आपका हर, क्या हो जाएगा हर, और लेटर का letter. She requested him repeatedly to write her letter. शायद इस रूल को आप पहले नहीं जानते होंगे। आगे देखिए थर्ड टाइप, यदि दिए गए रिपोर्टिंग जो रिपोर्टेड स्पीच है उसमें सलाह का भाव हो तो सेड या सेड टू को आपको एडवाइज में बदल देना है। किसमें बदल देना है दोस्तों? एडवाइज में। देखिए he said to me comma inverted comma शुरू, Help your neighbour full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए यहाँ मदद करने के लिए आपको सलाह दिया गया है, तो आप लिखेंगे ही का ही, सेड सेड टू को आप एडवाइड में बदल देंगे, मी का मी रहेगा और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर टू, हेल्प का हेल्प, योर को मी से चेंज करेंगे तो आई सब्जेक्टिव केस होता है मी का, उसका पजेसिव एडजेक्टिव होता है माई, तो योर भी आपका पजेसिव एडजेक्टिव है तो आप लिख देंगे my neighbour. He advised me to help my neighbour. एक और देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यह पूछा भी गया है बोर्ड एग्जाम में। My mother said to me comma inverted comma शुरू, if you suffer from cold and cough consult a doctor surely. तो देखिए दोस्तों यहाँ यह आपका imperative sentence है, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, दो प्रकार से आप बना सकते हैं। एक तो आप इफ से ही इसे जोड़ सकते हैं, देखिए my mother advised me to consult a doctor surely, यानी कि यहाँ आपने इन्फिनेटिव लिख दिया। क्या लिख दिया, इन्फिनेटिव, क्योंकि ये पीछे वाला जो सेंटेंस है उसे आगे आप ले आएंगे। और इफ का इफ रख देंगे, सफर्ड का suffered from cold and cough, ये ऐसे की ऐसे लिख देंगे। तो आपको ध्यान रखना है जब भी imperative sentence पीछे दिया है और उसे इफ इफ से जोड़ दिया गया है कंडीशन में, तो आप आ, किसका प्रयोग कर सकते हैं, उस सेंटेंस को आगे रख सकते हैं, या फिर इसे ऐसे भी बना सकते थे माई मदर एडवाइड मी, अब ये असर्टिव से बन जाएगा that if I suffer from cold and cough comma I should consult I should consult a doctor surely, क्योंकि यहाँ सलाह दिया गया है इसीलिए आपने शुड का प्रयोग किया है, जैसे मैं आपको टाइम एंड टेंस में पढ़ाऊंगा। आगे देखिए, यदि जो आपकी रिपोर्टेड स्पीच है उसमें पोलाइट रिक्वेस्ट यानी वुड यू लाइक की गई है तो सेड सेड टू को आपको ऑफर्ड या वार्मली इनवाइटेड में आ, बदल देते हैं। जैसे देखिए Ravi said to Rekha comma inverted comma शुरू, would you like to have a cup of coffee with me, और यहाँ क्वेश्चन मार्क रहेगा, question mark comma inverted comma में बंद। तो देखिए यहाँ इंट्रोगेटिव तो आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन जो वुड होता है वह आपका फीलिंग्स बताता है। यह आपका एम टी एस में भी पूछा गया क्वेश्चन है कि अगर वुड को आप सिंपल कैसे यूज कर सकते हैं, तो केवल आप इसे फीलिंग्स में ही यूज करते हैं, अन्यथा यह विल का पास्ट फॉर्म होता है। किसका, विल का पास्ट होता है। या तो आप नरेशन में ही इसे रखेंगे या फिर आप भावना अपनी बताने की कोशिश कर रहे हैं, लड़की का नाम नहीं है भावना, भावना बता रहे हैं तो आप वहाँ वुड का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ भावना ही तो बताई गई है कि आप मेरे साथ एक कप कॉफ़ी का लेना पसंद करेंगे, यही तो कहा गया है। तो इसीलिए आपको कुछ नहीं करना है, रवि का रवि रहेगा, सेड या सेड टू को आप ऑफर्ड में बदल देंगे या वार्मली इनवाइटेड में बदल देंगे। उसके बाद ऑब्जेक्ट है आपका रेखा, तो रेखा लिख देंगे। उसके बाद आपको ध्यान रखना है वुड यू लाइक, इसे आप हटा देंगे, to have a cup of coffee with, अब मी को आप रवि से चेंज करेंगे तो रवि को आप ही मान लेंगे और इसका ऑब्जेक्टिव केस लिख देंगे आप हिम। क्या लिख देंगे? हिम। आंसर हो जाएगा रवि ऑफर्ड या warmly invited Rekha to have a cup of coffee with him. I hope आपको समझ में आ जाएगा। एक और क्वेश्चन देखिए, she said to me comma inverted comma शुरू, would you like to sit here, question mark में ही रहेगा ये, question mark comma inverted comma में बंद। तो देखिए यहाँ भी पोलाइट रिक्वेस्ट की गई है, बोर्ड से आपको ध्यान रखना है, पोलाइट रिक्वेस्ट होती है, कोड भी कर देता है कभी कभी। तो देखिए सी का आप सी लिख देंगे, सेड या सेड टू को आप ऑफर्ड में या वार्मली इनवाइटेड में चेंज कर देंगे और मी का मी रहेगा। अब यहाँ से इसे हटा देंगे, इन्फिनेटिव से ही लिखेंगे, टू सिट हियर का आप लिख देंगे there full stop. I hope समझ में आ जाएगा। एक और देखिए, यदि reported speech would could plus you plus आपको प्लीज दिया हो, कहने का मतलब है आपको रिक्वेस्ट का भाव देखने को मिले, यहाँ जरूरी नहीं है प्लीज ही हो, आपको काइंडली भी दे सकता है वो, काइंडली माने भी दयालता ही होती है। तो सेड या सेड टू को आप रिक्वेस्ट में बदल देंगे और प्लीज और काइंडली जैसे शब्दों को हटा देंगे। तो देखिए he said to me comma inverted comma शुरू, would you please give me your pen question mark comma inverted comma में वन। तो आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का। देखिए यहाँ वुड तो आया ही है, अभी आपसे ऑफर कर रहे थे, लेकिन यहाँ आपको प्लीज और दे दिया है भ्रमित करने के लिए, लेकिन आपको भ्रमित नहीं होना है। तो ही का आप ही लिख देंगे, क्या लिख देंगे दोस्तों, ही का आप ही लिख देंगे। सेड या सेड टू को आप प्लीज होने के नाते रिक्वेस्टेड का प्रयोग कर देंगे, प्लीज तक सभी चीज़ को हटा देंगे। गिव जो लिखा है इसी से पहले आप लिख देंगे टू गिव, टू लगा देंगे और मी को आप ही से चेंज करेंगे तो हिम हो जाएगा, योर को मी से चेंज करेंगे तो माई हो जाएगा, पेन का pen. He requested me to give him my pen. अगला देखिए, she said to her husband comma inverted comma शुरू, would you please take a cup of tea. तो आप इसे आसानी से समझ सकते हैं, यहाँ सी में एक और ही लग गया है, सी रिक्वेस्टेड हर हस्बैंड, उसके बाद आप वुड यू प्लीज को हटा देंगे, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर टू और take a cup of tea. तो इस प्रकार से अगर आपको यह बहुत पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में ट्वेल्थ में कई बार यह क्वेश्चन आया है, डोंट से शुरू हो या इसे आपको डू नॉट भी दे सकता है, तो आपको परेशान नहीं होना है। डोंट या डोंट डू नॉट या डोंट से शुरू हो तो सेड या सेड टू को आपको एडवाइड में बदल देना है। उसके बाद आप ऑब्जेक्ट लिखेंगे, लेकिन ध्यान रखना है यहाँ डू हटेगा, केवल नॉट रह जाएगा और नॉट के बाद ही टू प्लस वी वन लगाना होगा। अगर आप एडवाइड नहीं लिखें तो सेड या सेड टू के स्थान पर फॉरवर्ड लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ फिर फॉरवर्ड लिख रहे हैं तो आपका डू भी हटेगा और नॉट भी हटेगा।
डू भी हटेगा और नॉट भी हटेगा। या फिर आप प्रोहिबिटेड का प्रयोग कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट लिखा जाएगा, फ्रॉम लिखा जाएगा, फिर उसके बाद आपको जीरन फॉर्म लिखना है, यानी क्रिया की first form plus I N G. तीनों को ही तरह से आप बना सकते हैं। जैसे देखिए, he said to me comma inverted comma शुरू do not smoke full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए दोस्तों, imperative सेंटेंस है, डू नॉट से स्टार्ट हुआ है, इसे आपको डोंट भी दे सकता था बस कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में। तो ही का आप ही लिख देंगे, सेड या सेड टू की जगह पे आप पहले तो एडवाइड लिख सकते हैं, मी का मी लिख देंगे, यहाँ से डू हट जाएगा, नॉट आगे आ जाएगा, क्योंकि मैंने बताया टू प्लस वी वन ही लिखा जाएगा, इसके बीच में कुछ नहीं आना चाहिए। तो आप लिख देंगे टू स्मोक, यानी उसने मुझे धूम्रपान ना करने की सलाह दी। दूसरे प्रकार से आप इसे बना सकते हैं, ही का आप ही रख देंगे, सेड या सेड टू की जगह पर आप फॉरवर्ड का प्रयोग कर देंगे, मी का मी रहेगा, अब डू नॉट दोनों ही हट जाएंगे, बस आप लिख देंगे टू स्मोक, तो ज़्यादा बेहतर यही रहता है। या फिर ये एक और एडवांस प्रकार है आपका, ही का ही लिख देंगे और सेड या सेड टू की जगह पर प्रोहिबिटेड, इसका मतलब भी मना करना होता है। मी का आप मी लिख देंगे, लेकिन यहाँ आपको फ्रॉम का प्रयोग करना है, टू का प्रयोग नहीं करना है। और फ्रॉम के बाद आपको जीरन फॉर्म लिखना है, तो आप लिख देंगे स्मोकिंग, यानी उसने मुझे धूम्रपान करने से मना किया। ये क्वेश्चन और देख सकते हैं आप, her mother said to her comma inverted comma through do not waste money like this. तो आप क्या करेंगे, डू नॉट से स्टार्ट हुआ है तो हर मदर सेड या सेड टू की जगह पर एडवाइड या फॉरवर्ड का प्रयोग कर सकते हैं। हर और डू आपका हट जाएगा, नॉट आ जाएगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर टू वेस्ट मनी लाइक और दिस का हो जाएगा दैट। अगर आप फॉरवर्ड लिखेंगे तो नॉट भी यहाँ से हट जाएगा। अब देखिए, नेवर हो तो हमेशा सेड या सेड टू को एडवाइड में ही बदलते हैं, यहाँ फॉरवर्ड ना लगाएं दोस्तों। तो आपको कैसे बनाना होगा ये, my teacher said to me comma inverted comma शुरू dear never tell a lie full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए दोस्तों, डियर, यहाँ डियर का मतलब होता है प्रिय, जिसे आप स्नेह करते हो यानी अफेक्शन करते हो, वहीं से बना है। तो आप किस प्रकार से लिखेंगे, माई टीचर का माई टीचर, अब यहाँ नेवर आया है तो आपको सेड या सेड टू को बदल देना है एडवाइड में, मी का मी रहेगा। अब डियर को आप हटाएंगे तो आपको लिखना होगा अफेक्शनेटली, अफेक्शनेटली यानी स्नेहमय, और आप लिख देंगे नेवर का नेवर। अब टेल आपका वर्ब है तो आपको रखना है to tell a lie, to tell a lie. तो my teacher advise me affectionately never to tell a lie. अब देखिए एक और आपका प्रकार होता है, यदि आपको imperative sentence plus question tag दिया हो तो आप क्या करेंगे। जैसे देखिए, she said to me comma inverted comma शुरू shut the door comma will you question mark comma inverted comma में बंद। तो यह आपका imperative सेंटेंस और यह आपका क्वेश्चन टैग है। तो इसमें क्या कहा गया है, यानी कि तब आप जाएं तो दरवाजे को बंद करना, ठीक है। तो देखिए सी का सी लिख दें, सॉरी ही का ही लिख देंगे आप, टाइपिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम है। सेड या सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, मी का मी रहेगा, उसके बाद टू शट द डोर और क्वेश्चन टैग को आप हटा देंगे। एक और क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ आपको भाव के अनुसार चलना है, कोई फिक्स नहीं है। They said to us comma inverted comma through come on time will you question mark comma inverted comma में बंद। तो देखिए ये आपका क्या है, आ, एक आ, एक तरह से कह सकते हैं imperative sentence और ये आपका क्वेश्चन टैग। तो दे का दे लिख देंगे और सेड या सेड टू को ऑर्डर में बदल देंगे, अस का अस रहेगा, यहाँ टू कम हो जाएगा ऑन टाइम और क्वेश्चन टैग को हटा देंगे। ये एक और क्वेश्चन देख सकते हैं आप। उसके बाद इम्परेटिव का एक और ज़बरदस्त था कॉन्सेप्ट ये देखिए, लेट एज आ प्रपोजल, यानी कि लेट का मतलब है अगर वह आपको क्या करे, प्रस्ताव करे, तो आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल सकता है लेट्स या फिर लेटस, और प्लस आपको वी वन और ऑब्जेक्ट देखने को मिलेगा। तो सेड या सेड टू को आपको प्रपोज्ड या सजेस्टेड किसी में भी बदल सकते हैं। सेड टू और प्रपोज्ड टू दिया है, यानी सेड टू दिया है तो आप उसे प्रपोज्ड टू में बदलेंगे या सजेस्टेड टू में बदलेंगे। ध्यान रखना है, अभी आपने टू नहीं लगाया था, लेकिन अब आपको Indirect speech में टू भी देखने को मिले, यानी सेड टू देखने को मिले तो प्रपोज्ड टू और सजेस्टेड टू, अगर सेड है तो प्रपोज्ड या सजेस्टेड का ही प्रयोग करेंगे। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर अब आपको दैट का प्रयोग करना होगा और लेट और लेट को आप हटा देंगे, अस को आप दे में या वी में बदल देते हैं। दे में या वी में क्यों बदला जाएगा, आपका स्पीकर ही है या सी है, कोई थर्ड पर्सन है तो आप दे में बदलेंगे, स्पीकर आपका फर्स्ट पर्सन है तो आप बी में बदलेंगे। उसके बाद आपको सब्जेक्ट के तुरंत बाद should plus we one से जोड़ देंगे। आइए क्वेश्चन को देखते हैं पहले। जैसे he said comma inverted comma through let us go there full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए let us से आया है तो आपको ही का ही लिख देना है, सेड का आपका सजेस्टेड हो जाएगा या प्रपोज्ड हो जाएगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा पर दैट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ लेट तो से हट जाएगा, अस बचेगा, क्या बचेगा, अस बचेगा। तो अब आपको अस ही से मानकर चेंज करना है तो आप लिख देंगे दे। अगर यहाँ आई और वी होता तो आप यहाँ लिख देते वी। उसके बाद आप शुड का प्रयोग करेंगे, गो देयर का गो देयर. कितना इजी है, he suggested that they should go there. एक और क्वेश्चन देखिए, Khushi said to me comma inverted comma through let us dance together full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए खुशी का खुशी लिख देंगे, सेड या सेड टू आया है तो प्रपोज्ड टू या सजेस्टेड टू। मी का मी लिख देंगे, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट लिख देंगे। अब लेट तो हो जाएगा, हट जाएगा, अस है तो खुशी थर्ड पर्सन है तो आपको यहाँ लिख देना है दे। अब हो जाएगा शुड का शुड, डांस का डांस और टुगेदर का टुगेदर।
अब ये नीचे वाला क्वेश्चन अपने आप से करके भेजेंगे। उसके बाद देखिए, यदि प्रपोजल का आंसर लेट्स नॉट में दिया हो, यानी कि लेट्स नॉट में दिया हो, तो लेट्स नॉट को सब्जेक्ट के सब्जेक्ट यानी सब्जेक्ट को आपको लिखना है, लेट्स नॉट को हटा देंगे। आप ऑब्जेक्टेड का प्रयोग कर सकते हैं, कॉन्ट्राडिक्टेड का प्रयोग कर सकते हैं, इसका मतलब होता है विरोध बताना, या फिर आप लिख सकते हैं subject was were against it. क्या लिख सकते हैं? अगेंस्ट इट। इसे ले सकते हैं स्क्रीनशॉट के रूप में। तो देखिए, she said to her husband comma inverted comma शुरू let us buy this sari comma inverted comma में बंद। तो इतना तो आप अभी बनाकर आए थे, तो आप सी का सी लिख देंगे, सेड या सेड टू को सजेस्टेड या प्रपोज्ड में लिख देंगे, हर हस्बैंड का आ, हर हस्बैंड हो जाएगा, कॉमा इनवर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट हो जाएगा, अस को आप यहाँ थर्ड पर्सन है तो दे में लिख देंगे। उसके बाद यहाँ आपको सजेशन के लिए शुड का प्रयोग कर देंगे, वाई का वाई हो जाएगा, दिस की जगह पर दैट हो जाएगा, सारी का सारी। अब देखिए यहाँ का है the husband said comma inverted comma शुरू लेट्स नॉट, उत्तर किसमें दिया गया है दोस्तों? लेट्स नॉट में दिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है यहाँ सेंटेंस को जोड़ने के लिए बट का तो प्रयोग करना है, किसका प्रयोग करना है? बट का, लेकिन यह कॉन्ट्राडिक्टेड में नहीं करेंगे, बट विरोधी बताता है बट। अब उसके बाद आप लिख देंगे हर हस्बैंड, आप चाहें तो ऑब्जेक्टेड का प्रयोग कर सकते हैं, बट हर हस्बैंड ऑब्जेक्टेड, या फिर लिख सकते हैं her husband was against it, her husband was against it, या हर हस्बैंड कॉन्ट्रैक्टेड, यह भी लिख सकते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, Khushi said to me comma inverted comma शुरू let's dance together comma inverted comma में बंद, आई सेड लेट्स नॉट. अच्छे क्वेश्चन है ये। खुशी का खुशी लिख देंगे, सेड या सेड टू को आप प्रपोज्ड टू में या सजेस्टेड टू में लिख सकते हैं, मी का मी हो जाएगा, कॉमा इनवर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट हो जाएगा, लेट अस को आप थर्ड पर्सन है तो इसीलिए दे में लिख देंगे, और मॉडल्स आप शुड का ही प्रयोग करेंगे, डांस टुगेदर। उसके बाद आई कॉन्ट्रेक्टेड द आइडिया, यानी मैं इस विचार के प्रति क्या हूँ, विरोधाभास हूँ, कॉन्ट्राडिक्टेड ये लिख सकते हैं, या फिर ऊपर के आप यूज कर सकते हैं बट लगाकर, but I was against it, but I was against it, या बट आई ऑब्जेक्टेड। ठीक है, इस प्रकार से आप बना सकते हैं। तो ये तो अभी वाला क्वेश्चन है। अब देखिए लेट अस को छोड़कर अदर ऑब्जेक्ट आने पर सेड या सेड टू के सेंस के अनुसार ही आपको रिक्वेस्टेड, ऑर्डर्ड, एडवाइड, फॉरवर्ड, इन सभी चीज़ों का प्रयोग करना है। लेकिन छोटी सी बात ध्यान रखनी है, यहाँ लेट से पहले ही टू का प्रयोग करना है, यहाँ लेट हटेगा नहीं आपका, लेट अस होगा तो हट जाएगा। देखिए यहाँ कुछ क्वेश्चंस लिखे हैं। The servant said to his boss comma inverted comma शुरू let me go my home comma sir. तो देखिए आप कैसे बनाएंगे द सर्वेंट. अब देखिए हाँ वो नौकर आज्ञा तो देगा नहीं, तो वह प्रार्थना ही करेगा, तो आपको लिखना होगा requested. The servant requested his boss. अब देखिए सर शब्द आया है तो पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने बताया सर या मैम या योर ऑनर इन्हें हटाएंगे तो आपको रेस्पेक्टफुली का ही प्रयोग करना है।
अब यहाँ आप लिख देंगे रेस्पेक्टफुली और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर टू, लेट का लेट, मी को सर्वेंट से चेंज करेंगे तो हिम हो जाएगा, गो होम का गो होम, माई दिया है तो आप लिख देंगे go his home, go his home. एक और क्वेश्चन देख सकते हैं, माई फादर, यहाँ का लिख दीजिए father he, my father said to me comma inverted comma शुरू let the baby sleep full stop comma inverted comma में वन। तो यहाँ सलाह भी दिया गया है, आदेश भी दिया गया है, तो दोनों सेंस में आप बना सकते हैं। माय फादर एडवाइड या फिर ऑर्डर्ड मी और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर to let the baby sleep. अब ये नीचे के क्वेश्चंस आप देख सकते हैं और वीडियो कैसा लगा एक कमेंट अवश्य छोड़ें और नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। Thanks for watching.